मैंने प्राइम टेलीग्राम चैनल पे एक पोस्ट दिया था, हमारे मेंटरशिप ग्रुप में भी दिया था कि शॉर्ट करो। हालांकि मैंने bank nifty में शॉर्ट किया है एंड तीन लॉट है, लगभग मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। देखिए ये पेशेंस होता है। सुबह मैं थोड़ा रेस्ट किया हूँ तो सुबह ज़्यादा ट्रेड नहीं लिया था, हालांकि यही ट्रेड है मेरा अभी, तो इसमें मुझे अच्छा लग रहा है, एक शॉर्ट ट्रेड है एंड मैं आपको Logic भी दिखाऊंगा। मेरे Sunday Webinar के जो भी स्टूडेंट है उनको सबको मालूम है Gap up को कैसे ट्रेड करना है। संडे के दिन ही मैंने बोला था Gap up का पैटर्न कैसे होता है, तो आज परफेक्टली वैसा ही पैटर्न हुआ है। एंड वो पैटर्न देखने के बाद सुबह तो मैं ट्रेड नहीं ले, ले पाया, तो यहाँ पे आज मैंने इस यहाँ पे मैंने एंट्री ले लिया था। क्यों एंट्री लिया था कि ये पूरा कंसोलिडेशन हो रहा था, उसके बाद यहाँ पे एक मुझे रिटर्न एक एक पिन बार मुझे दिखने दिखा, उसके साथ ही निफ्टी में 180 रिवर्सल पैटर्न मिला, तो निफ्टी में भी मैंने ट्रेड दिया था। अब निफ्टी में सीपीआर का सपोर्ट आ गया, हालांकि वहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। अब bank nifty में एक बड़ा रेड कैंडल है, उसके साथ फॉलोअप कैंडल भी होता है, तो इसको फॉलोअप कैंडल बोलते हैं। एक छोटा सा रेस्ट लेगा एंड उसके बाद एक फॉलोअप कैंडल लेगा, तो वहाँ पे मैं forty one thousand three hundred twenty five के लेवल के आसपास मैं निकल जाऊंगा। ओके, थोड़ा सा ये रुकता है फिर ये नीचे आता है, तो हमको वो समझना होता है। यहाँ पे जब नीचे आएगा तो दूसरे मोमेंटम में मैं निकलूँगा, अभी तो मैं इंतज़ार करूँगा। तो जैसे कि मैंने बोला है इंतज़ार करूँगा, इंतज़ार का फल मीठा होता है। बस इंतज़ार का फल मीठा कब होता है? प्रॉफिट में हो तब, लॉस में हो तब इंतज़ार ना करो। ओके, तो मैं पिछले हफ्ते आपने देखा है पूरा दिन ट्रेड का जर्नल भेज दिया था एंड सिर्फ फ्राइडे के दिन मैं ट्रेड ही नहीं किया हूँ क्योंकि पैटर्न नहीं बना था, तो मैं ये नहीं डाला हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, एक हफ्ते भर डालना है तो पूरा हफ्ता डालता हूँ। ओके, तो आज ये देखते हैं आपके सामने ही प्रॉफिट हो रहा है, देखता हूँ कहाँ प्रॉफिट बुक करना चाहिए। देखो जो मैंने लेवल बोला था उसके आसपास आ रहा है अभी, थोड़ा लगभग थ्री थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड का प्रॉफिट हो रहा है, तो इसको थोड़ा सा होल्ड करते हैं एंड जब टारगेट आएगा निकल जाएंगे। अगर ये मान लो हमारे मोमेंटम के हिसाब से नहीं चल रहा है तो निकल जाओ। तो ये भी होता है रूल, जो ऑप्शंस बायर होते हैं तो उनको क्या करना पड़ता है कि मोमेंटम को भी देखना पड़ता है। दो मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं तो थोड़ा ज़्यादा आपको असरदार नज़र आता है। ओके, अब ये मोमेंटम के पास आ गया है, अब मुझे लगता है मेरा टारगेट आ गया होगा। चलो मेरा टारगेट आ गया है, अब मैं निकल जाऊंगा, ज़्यादा भी इंतज़ार नहीं करूंगा। ओके, तो भले ही जाए बाद में पाँच हज़ार छः हज़ार चले जाए, मुझे चार हज़ार चार सौ में खुश हूँ क्योंकि मुझे एक मोमेंटम मिला है एंड इतने में मैं खुश हूँ। देखो अब मैं कहाँ तक होल्ड किया हूँ? जब तक मेरा टारगेट ना आए। टारगेट यानी कि क्या होगा उस रेंज में चार से पाँच हज़ार। ये नहीं है कि भाई इस, इसको थोड़ा सा Logic लगाओ, ये बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव चीज़ होती है। तो इसको मुझे लगा कि मेरा डायरेक्शन सही है, एनालिसिस सही किया हूँ एंड ये मेरा आ रहा है, तब मैं होल्ड किया हूँ। ये नहीं है कि मेरा उसके साथ साथ मैं एनालिसिस भी कर रहा हूँ। देखो यहाँ पे जो मैंने एंट्री लिया है उसके हिसाब से ये मोमेंटम भी दिया है। ओके, तो मैं यहाँ पे इंतज़ार किया हूँ। अब देखो जो मार्केट जो है बहुत अच्छा आया था एंड यहाँ पे विक भी बनाया, मैंने एग्जिट कर दिया है, मार्केट ऊपर जा रहा है। अब मैं अगर यहाँ पे एग्जिट नहीं करता तो शायद मार्केट थोड़ा रिवर्सल हो जाता। दो मिनट के टाइम फ्रेम में मुझे ये दिखा अभी ये रिवर्सल का टाइम आया है, मार्केट थोड़ा सा ट्वेंटी ई एम ए को टच करेगा या एट ई एम ए को टच करेगा। पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में अगर बात करते हैं तो टू हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट भी आया है। जैसे कि मैंने बोला था, मैंने एनालिसिस से पहले ही बोला था forty one thousand three hundred twenty के आसपास मैं बुक करूंगा। अब ये forty one thousand three hundred sixty पे चला गया है, forty one thousand three hundred thirty पे मैंने निकल गया हूँ एंड पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में टू हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट आ रहा है एंड मैं इस, इस प्रॉफिट से खुश हूँ मेरे दोस्तों। खुश रहना सीखो। ओके, सो मिलते हैं अगले वीडियो में। हाँ, Sunday Webinar जिन्होंने अटेंड नहीं किया, इसी हफ्ते में नौ सौ का वेबिनार है, आगे जाके चार्जेस बढ़ सकते हैं, ऑफर क्लोज हो सकता है। जल्दी से जल्दी लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्लिक करो, Sunday Webinar को रजिस्ट्रेशन करो। हमारे बैचेस फुल हो रहे हैं, अगले बैच में रजिस्ट्रेशन लो, इंतज़ार करो, इंतज़ार का फल मीठा होता है। हम जो भी सिखाते हैं प्रॉपर सिस्टमेटिक साइंटिफिक सिखाते हैं। Thank you very much दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।